जून का महीना स्टार्ट हो गया दोस्तों, और इस टाइम बहुत तेज़ गर्मियाँ होती है, पैंतालीस डिग्री, छियालीस डिग्री टेम्परेचर पार हो जा रही है। और दोस्तों, इस टाइम हम अपने पौधे में कौन सा खाद देंगे जो हमारा पौधा जो है स्वस्थ रहेगा और हरा भरा रहेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसे ठंडी खाद के बारे में बताऊँगी जिसका इस्तेमाल करके आप अपने सभी पौधों को हरा भरा और स्वस्थ रख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, अभी गर्मियाँ बहुत तेज़ हो रही है और इस टाइम हम अपने पौधे को किसी भी केमिकल खाद का इस्तेमाल नहीं कर सकते। और केमिकल वाला खाद अगर हम इस टाइम इस्तेमाल करेंगे अपने पौधे में, किसी भी पौधे में, तो हमारा पौधा जो है जल भी सकता है, झुलस भी सकता है। क्योंकि दोस्तों इस टाइम जो है काफ़ी तेज़ गर्मियाँ हो रही है और हमारे पौधे को एक ठंडी खाद चाहिए, क्योंकि इसका हाल जो है दोस्तों बहुत ही ख़राब हो रहा है और इसको ठंडी चीज़ चाहिए तभी जाके हमारा पौधा जो है जून के महीने में अच्छे से ग्रोथ हो सके और इसके फूल और कलियाँ भी अच्छे से बने। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ कविता, Kavita Ki Bagiya यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि ये जो ठंडी खाद है उस खाद को हम कैसे बनाएंगे चलिए दिखाते हैं। तो दोस्तों इस खाद को बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको एक बाल्टी लेना है और एक बाल्टी में दोस्तों आपको पाँच लीटर पानी ले लेना है। इस तरह से जैसे देखिए मैं एक बाल्टी ली हूँ और इस बाल्टी में मैं पाँच लीटर पानी ली हूँ। और इस पाँच लीटर पानी में हमें डालना क्या है तो ये आप देख सकते हैं, ये है वर्मी कॉम्पोस्ट। तो दोस्तों आपको इसमें अढ़ाई सौ से पाँच सौ ग्राम वर्मी कॉम्पोस्ट लेनी है। दोस्तों इस टाइम आपको गोबर की खाद एकदम नहीं लेनी है, क्योंकि गोबर की जो खाद होती है वो गर्मी होती है, इसलिए दोस्तों आपको उसको एकदम नहीं लेना। आप वर्मी कंपोस्ट लीजिए या तो फिर जो पत्तियों की कंपोस्ट बना के रखे हुए हैं आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो है दोस्तों आपको इसको मिला लेना है इस तरह से। और ये जो आप दूसरा चीज़ देख रहे हैं दोस्तों, ये है नीम की खल्ली। हमें दोस्तों इस पर नीम की खल्ली दो से तीन चम्मच मिलाना है। तो ये जो आप नीम खल्ली देख रहे हैं दोस्तों इस प्लेट में, इसमें मैं तीन चम्मच ली हुई हूँ, आपको तीन से चार चम्मच मिला लेना है इस तरह से। और दोस्तों तीसरा हम चीज़ मिलाने वाले हैं, ये है लकड़ी की राख। दोस्तों ये जो लकड़ी की राख है हमारे पौधे के लिए बहुत ही अमृत होता है दोस्तों, और ये वर्मी कंपोस्ट जो है ये भी बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों अभी भीषण गर्मियों में हमें इसी केमिकल वाला खाद का इस्तेमाल नहीं करना है दोस्तों, हमें इस ठंडी खाद का इस्तेमाल करना है। और दोस्तों ये जो मैं लकड़ी के राख ली हुई इसको आपको दो महीने में एक बार इस्तेमाल करना है। आपको महीने में, हफ्ते में, पंद्रह दिन में इस्तेमाल नहीं करना है, दो से ढाई महीने के बाद ही आपको इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों ये तीनों चीज़ मिलाने के बाद आपको करना क्या होगा, इस तरह से आपको मिला लेना, क्योंकि दोस्तों ये जो वर्मी कंपोस्ट है ये नीचे बहुत अच्छी तरह से बैठ जाता है, तो इसको आपको मिला लेना है दो से तीन बार इस तरह करके। उसके बाद दोस्तों इसको आपको दो दिन के लिए छोड़ देना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन से चार दिन छोड़ना है दोस्तों, और उससे कम अगर रखिएगा तो दो दिन रखिएगा, उससे ज़्यादा भी नहीं और उससे कम भी नहीं आपको करना है। तो दोस्तों इसे मैं दो दिन के लिए छोड़ देती हूँ। और दोस्तों इसमें मैं लास्ट में और एक चीज़ मिलाने वाली हूँ, तो अभी नहीं मिलाऊंगी, जब ये खाद दो दिन के बाद रेडी हो जाएगा उस टाइम में इसमें एक चौथी चीज़ मिलाने वाली हूँ।
तो दोस्तों इसे मैं रख दे रही हूँ दो दिन के लिए। अब हमें अपने पौधे में जो प्रोसेस है दोस्तों उसको करना है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको अपने गमले की मिट्टी को गुड़ाई कर लेने, क्योंकि दोस्तों ये जो पौधा होता है हमें हर एक गमले को पंद्रह दिन में पंद्रह दिन में एक बार गुड़ाई करते रहना चाहिए। आपका जिस चीज़ का पौधा हो, गुलाब हो, गुड़हल हो, मोगरा हो, या तो फिर दोस्तों आपका इंडोर प्लांट हो, आउटडोर प्लांट हो, इन सभी पौधे को हमें पंद्रह दिन में एक बार करना ही चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर हम पंद्रह दिन में एक बार गुड़ाई करते हैं तो हमारा जो पौधा है काफ़ी अच्छा स्वस्थ रहता है, उसमें हवा लगता है, धूप लगती है और जो ऑक्सीजन होता है दोस्तों हमारे पौधे की जड़ों तक बहुत तेज़ी से पहुंचता है और मिट्टी हल्की रहती है। और दोस्तों अगर हम इस टाइम किसी लिक्विड खाद का इस्तेमाल करेंगे तो अगर हम गुड़ाई करके करते हैं तो उसमें काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। क्योंकि दोस्तों मिट्टी अगर गुड़ाई की हुई रहती है तो जो हम लिक्विड फर्टिलाइज़र डालते हैं वो जो है बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। नहीं तो अगर हम बिना गुड़ाई किए हुए जो लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल देते हैं दोस्तों तो वो इधर उधर फैलने लगता है। तो दोस्तों हमें तो सबसे पहले ये गुड़ाई कर लेना। ये देखिए इस तरह से आपको धीरे धीरे आपके जितने भी गमले हैं दोस्तों सभी की आपको गुड़ाई कर लेना है। इस तरह से ये मेरा गुड़हल का पौधा है दोस्तों, इसको भी मैं गुड़ाई कर ले रही हूँ। और दोस्तों आप जब भी पौधे लगाते हैं तो उसकी मिट्टी हमेशा वेल ड्रेन और हल्की होनी चाहिए। इस तरह से मिट्टी टाइट होने का कारण दोस्तों हमारा पौधा जो ग्रोथ नहीं कर पाता है, उसकी जड़ों जो है दबी की दबी रह जाती। इसीलिए दोस्तों एक बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, जब भी पौधे लगाइए तो मिट्टी को हमेशा वेल ड्रेन रेडी कीजिएगा, उसके बाद ही पौधे को लगाइएगा। ये देखिए इस तरह से आपको सभी गमले की गुड़ाई कर लेना। लगभग लगभग मैं अपने सभी गमलों की गुड़ाई कर ली हूँ दोस्तों। इस तरह से ये देखिए, तो ये आप देख सकते हैं मैंने अपने सभी गमलों की गुड़ाई कर ली हूँ बहुत अच्छी तरह से एक दिन पहले। अब दूसरा दिन चलिए देखते हैं किस तरह से मेरा खाद जो है बन के रेडी हुआ है। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो खाद है बहुत अच्छी तरह से बन के रेडी हो गया और इसमें बहुत ही अच्छी स्मेल भी आने लगी। क्योंकि दोस्तों ये जो नीम खली होता है इसको अगर हम दो दिन तक सड़ने छोड़ देते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगती है, तो हम इससे ज़्यादा भी नहीं छोड़ सकते हैं। तो ये जो खाद है दोस्तों बन के रेडी हो गया। अब हम इसमें जो चौथा चीज़ मिलाने वाले थे वो देखिए, तो ये है दोस्तों एप्सम सॉल्ट। ये जो एप्सम सॉल्ट है दोस्तों हमारे पौधे की पत्तियों को चमकदार बनाने में काफ़ी मदद मिलता है और हमारा पौधा जो है ये गर्मियों में भी हरा भरा रहेगा। तो दोस्तों जी अभी हम गर्मियों में अपने पौधे में इस तरह से खाद बना कर अगर डालेंगे तो हमारा जो पौधा बहुत ही अच्छा उसकी ग्रोथ होती है और हरा भरा रहता है। तो दोस्तों ये दो चम्मच जितना है एप्सम सॉल्ट और ये दो चम्मच हम पाँच लीटर पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आपको डाल देना। डालने के बाद आपको मिला लेना है।
इस तरह से। अब दोस्तों इस खाद को हम किस तरह से देंगे, तो इस खाद का इस्तेमाल करने से पहले हमें दोस्तों किसी और एक बाल्टी में पानी लेके डाइल्यूट कर लेना। तो ये जो खाद है दोस्तों मैंने पाँच लीटर में बनाया हुआ है, तो अब मैं यहाँ पाँच लीटर एक्स्ट्रा पानी ली हुई है, ये देखिए। और दोस्तों ये जो पानी है आप टंकी का पानी नहीं लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये जो टंकी का पानी है बहुत गर्म होता है। आप मोटर का ही पानी आप हमेशा पौधों में देने के लिए इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि दोस्तों ये जो टंकियाँ होती है टंकियों का पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। और इस टाइम इतनी गर्मियों में अगर हम अपने पौधे में टंकी का पानी डालते हैं तो हमारा पौधा जो उससे भी ख़राब हो जाता है, क्योंकि बहुत तेज़ गर्मियाँ हो रही है और हमारे और हमारे पौधे के जो गमले होते हैं वो भी बहुत गर्म हो जाते हैं। और इस गर्म में अगर हम ऊपर से गर्म पानी डाल देंगे तो हमारा पौधा सर्वाइव करने के बजाय वो जल जाएगा, उसकी रूट जो होती है वो धीरे-धीरे जलने लगती है। तो इसीलिए दोस्तों हम जब भी इस्तेमाल करेंगे अभी गर्मियों में अपने पौधे में तो थोड़ा ठंडा पानी इस्तेमाल करें। ये देखिए दोस्तों हम इसको मिला ले रहे हैं। अब ये खाद जो है एकदम रेडी हो गया दोस्तों। अब हम अपने सभी पौधे में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आपका मोगरा का पौधा हो या गुलाब का पौधा हो या गुड़हल का पौधा, सभी में दे सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं शुरुआत कर रही हूँ अपने गुलाब के पौधे के में से। इसके बाद मैं अपने मोगरे के पौधे में डालूँ। और आपको ज़्यादा ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है दोस्तों, जो आपका ड्रेनेज होल से बह के बाहर निकल जाए आपको इतना ही देना है जो कि आपकी मिट्टी एब्जॉर्ब करे। और आप देखिए मेरे पौधे में कितनी अच्छी हरी भरी हो रही है और इसके फूल आप देख सकते हैं। इस तरह से आप अपने सभी पौधों में दे सकते हैं। ये देखिए, और देखिएगा दोस्तों इतनी तेज़ गर्मी में भी आपका पौधा जो है हरा भरा रहेगा और फूलों और कलियों से भरा रहेगा। कुछ इस तरह से जिस तरह मेरा पौधा एकदम फूलों और कलियों से भरा हुआ आप देख सकते हैं दोस्तों। इस खाद को दोस्तों आप अपने अपराजिता के पौधे में भी दे सकते हैं। और ये जो पोर्चुलिका का पौधा है दोस्तों आप इसमें भी ये खाद इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए तो बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों, क्योंकि ये एक धूप वाला पौधा है और इसमें अगर हम ठंडी खाद देंगे तो इसकी रूटें और अच्छा काम करता है। और ये देख सकते हैं अब मेरे पोर्चुलिका का पौधा में कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो इस तरह से इस खाद का आप महीने में एक बार इस्तेमाल कीजिए दोस्तों, और देखिएगा आपका पौधा जो है पूरा गर्मियाँ हरा भरा रहेगा और झुलसेगा नहीं। और ख़ास करके दोस्तों ये जो जून की गर्मियाँ होती है इस टाइम हमारे पौधे का हाल एकदम बेहाल हो जाता है। तो दोस्तों इसके लिए हमें इस ठंडी खाद का इस्तेमाल करें और देखिएगा आप अपने पौधे को झुलस रहे मर रहे हैं तो वो बिल्कुल झुलसना मरना सूखना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार।